हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं tenth class R D Sharma math exercise 2.1 polynomials chapter का नाम है और इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट कर रहे हैं, जिसमें कि हमें जो एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है उसका सम ऑफ जीरोज और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज मिले हुए हैं। ये सम ऑफ जीरोज है पहले वाला और दूसरे वाला प्रोडक्ट ऑफ जीरोज है रिस्पेक्टिवली, मतलब पहले सम है तो सम, प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट। हमें इससे पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है वो गेट करना है और फिर उसके जीरोज भी गेट करने हैं फैक्टराइजेशन के मेथड का इस्तेमाल करके। तो देखिए, समझिए कैसे होगा ये। अगर इससे पहले वाला जो क्वेश्चन का पार्ट आपने किया है, समझा है, तो ये एज एन असाइनमेंट दे समझिए और इसको करके देखिए, और अगर प्रॉब्लम आए तो फिर वीडियो कंटिन्यू कीजिएगा, ठीक है। तो तो जो हम x के रूप में जो कोफी जो पॉलिनोमियल है वो मान लेते हैं कि एफ एक्स हमारा हो गया के और ब्रैकेट के अंदर x square minus s x plus p, जहाँ पे s है sum of zeros and p product of zeros. तो k x square minus s की वैल्यू क्या है, twenty one by eight x plus में p product five by sixteen. आप जस्टिफिकेशन लिख सकते हैं कि आपको दिया गया है because s is equal to twenty one by eight है और p is equal to five by sixteen है, ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं आप। फिर अब डिनोमिनेटर हमें वन करना होगा, हमें ये टास्क करना है ताकि हमें एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल मिल जाए और फिर उसकी स्प्लिशन आप अच्छे से कर सकें, मिडल टर्म की स्प्लिट करके फैक्टराइजेशन कर सकें। के अब एट और सिक्सटीन हमें एलसीएम बनाना पड़ता है, एट और सिक्सटीन का एलसीएम है सिक्सटीन, तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है, तो इसको सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं और इसको भी सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे। इसको सिक्सटीन बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और नीचे और ऊपर, और यहाँ पर तो सिक्सटीन है ही जैसे, ठीक है। सिक्सटीन अब कॉमन ले लेंगे सबके डिनोमिनेटर से, हमें अंदर मिलेगा sixteen x square minus forty two x और प्लस का फाइव। अब हमें इसकी टुकड़े करने हैं, ठीक है। तो ये वाला सोल्यूशन करते हैं। यहाँ पर भी हम अपनी तरफ से ए, बी और सी लेट करेंगे।
जैसे ए की वैल्यू है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट सिक्सटीन, बी की वैल्यू है माइनस फोर्टी टू, एक्स का कोफिशिएंट, एक्स का कोफिशिएंट माइनस फोर्टी टू और सी कांस्टेंट टर्म है फाइव। हमें निकालना होता है A C, sixteen multiply five eighty. अब एट्टी के ऐसे टुकड़े करने हैं कि प्रोडक्ट तो एट्टी आए ही आए, लेकिन क्योंकि ये पॉजिटिव है तो एडिशन करने पर माइनस का फोर्टी टू आए, यानी कि दोनों के दोनों माइनस के लेंगे जो दो नंबर आएंगे। वन से स्टार्ट करेंगे जैसा कि करते आए हैं अब तक हम, वन इंटू एट्टी मल्टीप्लाई करने पर तो एट्टी आ रहा है, ऐड करने पर एट्टी वन आ रहा है, काम का नहीं है। टू फोर्टी टू जार, सॉरी टू फोर्टी जार, टू फोर्टी जार एट्टी आता है और ऐड करने में फोर्टी टू आ रहा है, काम का है। मिल गया, दोनों के साथ माइनस का निशान लगाएंगे और मिडल टर्म स्प्लिट हो चुकी है। के by sixteen, sixteen x square minus forty x minus two x plus का फाइव। बोलो समझ में आया? Two and forty, two and forty दोनों के साथ एक्स लगा देंगे। माइनस का निशान क्यों आया? क्योंकि ऐड करने पर हमें माइनस फोर्टी टू मिलना चाहिए, तो इसलिए दोनों माइनस हो गए होंगे तभी। अगर ये प्लस का होता तो दोनों ये प्लस के आते। क्लियर है? ओके। इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, इन दोनों में आठ कॉमन है, इन दोनों कुछ कॉमन नहीं है। माइनस का कॉमन लेंगे ताकि हमें ब्रैकेट में दोनों तरफ सेम वैल्यू मिले। दोनों में एट कॉमन है और एक साथ में एक्स है। इसमें बचा एट कॉमन लेने पर टू, इसमें एक्स स्क्वायर में से एक्स कॉमन लेने पर बचा सिर्फ एक्स, माइनस बचा फोर्टी में से एट कॉमन लिया तो बचा फाइव और एक्स हम कॉमन ले चुके हैं, मतलब इसमें से बचा सिर्फ टू एक्स और इसमें से बचा माइनस का फाइव। इसमें माइनस कॉमन लेंगे ताकि हमें two x minus five bracket में मिले, निशान दोनों के पलट जाएंगे, टू एक्स माइनस फाइव। देखिए ब्रैकेट में दोनों तरफ सेम मिले, इसका मतलब आप ठीक जा रहे हैं। के बाई सिक्सटीन, अब टू एक्स माइनस फाइव आया कॉमन और इसमें से बचा एट एक्स, इसमें से बचा माइनस का वन। जीरो के सामने पुट कर देंगे, हमें जीरोज मिल जाएंगे। जब टू एक्स माइनस वन को जीरो के सामने पुट करते हैं तो हमें मिलता है two x is equal to one और एक्स is equal to ये वन डिनोमिनेटर में आ जाएगा टू, वन बाई टू। ठीक है, समझ में आया? तो ये आया इस फैक्टर से टू एक्स माइनस, ओ सॉरी फाइव है यहाँ पर, फाइव फाइव आ जाएगा, फाइव बाई टू आ गया, ठीक है। अब एट एक्स माइनस वन को रखेंगे, एट एक्स माइनस वन को जीरो सामने पुट करेंगे, एट एक्स इजल टू आया वन और एक्स इजल टू आया एट डिनोमिनेटर में वन बाई एट। तो हमें दो जीरोज मिले हैं, एक ये और एक ये। हेंस चेक करेंगे अभी, हेंस जीरोज आर, एक आया फाइव बाई टू और एक आया वन बाई एट। ये हमारा आंसर हो गया। एक आंसर हमारा ये है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालना था ये वाला, ये आंसर नंबर वन है, ये आंसर नंबर टू है। अब सही है या नहीं है वो देख लीजिए। Sum of zeros five by two plus one by eight, sum of zeros दे रखा था हमें twenty one by eight, twenty one by eight आता है क्या? ये तो गलत होगा। फोर से मल्टीप्लाई किया, फोर से मल्टीप्लाई किया, twenty by eight, one by eight, twenty plus one, twenty one by eight आ जाएगा, क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर्स में सेम चीज़ आ गई, तो ट्वेंटी वन बाई एट में आपको यहाँ से मिलता है और ट्वेंटी वन बाई एट ही है, यानी कि ये ठीक हो। आप यहाँ पर नेक्स्ट में अगर देखें हम product of zeros, five by two को वन बाई एट से मल्टीप्लाई करें तो कुछ नहीं कट रहा ऊपर और नीचे में, तो फाइव ऊपर से आया, नीचे से एट टू ज़ार sixteen, product of zeros five by sixteen है। क्लियर है ना, आसान है। तो इस तरीके से ये वाला सॉल्यूशन भी हो गया। होप सो आपको अच्छे समझ में आ गया। ऐसे कोई भी क्वेश्चन आए आप उसको इसी प्रकार से सॉल्यूशन इसका कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।